हर हर महांदेव कैसे हैं आप लोग आज हमारे घर में चर्चा है आज का मौसम बहुत ही सुहाना था और दादी आपे कुर्सी पर अब दादी योगा करना इस्टार्ट कर दी है देखिए आप लोग भी योगा करणा कीजिए आपका विश्वास ऐसा ही रहेगा आज दादी कुर्सी पर बैठके योगा करी हैं क्योंकि आज सिफ चर्चा है और टाइम भी नहीं था तो भी हलका मुल्का दादी योगा करी लिए फिर योगा करते पर नीचे फिर हमारे घर में फूल इतने सारे खिले थे हैं फिर ये देखिए कित्ने प्यारे लग रहे हैं अच्छा था और बारिज भी होने वाली थी पर हुआ ही नहीं अब देखिए आगे चलके होता है कि नहीं अब दादी अपना ओम करने लगी अब दादी पासी के एक स्कूल में जा रही है फूल तोड़ने वह नीचे उतर कर जाएंगी फूल तोड़ने इतनी सरदा है भगवा बोल रही थी और देखिए चपल भी नहीं पैनी और ऐसे ही निकल ली अब जा रही है दादी उदर इसकूल की ओर फिर इसकूल में आकर भोले नाजी के लिए दुब्भी और घास तोड़े हैं दुब्भी का घास और यहां पे मैंने पीले फूल तोड़ लिये हैं फिर दा यह इसमें था भी नहीं अब दादी चल दी घर की और अब घर से जाएंगी दादी ने उता देने शिव चर्चा के लिए देखते हैं कितने लोग आते हमारे घर पे दादी फूलो का माला बना चूकी हैं अभी इसे रख रही थी बेल पत्र तोड़ कर अब एक साइड रख दादी बिल पत्र को भूले नाजी का फिर यहां पे खीर बनने लगा है लोगों के लिए लोग आएंगे तो हमारे घर खाना भी खाएंगे उसके लिए खीर बन रहा है और यहां पे हमने जूस खहित के पहले से ही रख चूर कूए हैं पिर अब हम लोग सबजी की ओर चलते हैं सब्जी बनाना सुरू हो गया है आलू और काबली चने की सब्जी है देखिए कितना टेस्टी लग रहा है परसाथ महमलो का अब लगबग टाइम हो चुका है दादी देख रहे थी कि कोई आया की नहीं अब सीधे हम चलते हैं पूजा क्यों यहां पे हमारे सीव जी आप लोग को धन्यवाल हमारे घर आने के लिए हमारे घर ढूल और माइक के साथ सीव चर्चा हो रहा है अब अपना दादी गाने की ओर चलेंगी और सीव चर्चा प्यारा सा गाएंगी चलिए सुनते हैं दादी का सीव चर्चा सिव चर्चा खतम होते ही दादी ने अपना परसाद ग्रहर कर लिया है अब हम चलते हैं हर हर महादेव आप सब सुखी रहें और खुस रहें ताटा बाई बाई सो अगर हमारा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो सब्सक्राइब एंड लाइक एंड सेयर प्लीज और कमेंट करना बिलकूल मत बूलेगा तेगा